Hello everyone, welcome to our YouTube channel Jklatestinfo। तो यहाँ पर आज की वीडियो में हम 200 प्लस क्वेश्चंस डिस्कस करने जा रहे हैं साइंस स्ट्रीम से, मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री बायो की बात कर लो, कंबाइन करके 200 से ज़्यादा क्वेश्चंस हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे, जिनका पीडीएफ भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब यहाँ पर देखो, आप चाहे JKSSB Class IV की प्रिपरेशन कर रहे हो, साइंस का सेक्शन वहाँ पर है। आप चाहे JKSSB Panchayat Account Assistant की प्रिपरेशन कर रहे हो, साइंस का सेक्शन वहाँ पर है। ये जो 200 क्वेश्चंस रहने वाले हैं ना, अगर आप साइंस को डिटेल में नहीं पढ़ना चाहते हो तो ये वाली वीडियो ज़रूर देख लेना। यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा ही आएगा, जो मर्जी कर लो, और कोई भी पेपर उठा लो ना, वहाँ पर इनमें से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। और यहाँ पे स्टार्ट करके आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पर पीडीएफ के लिए आप ये मत बोलना कि जैसे ही वीडियो अपलोड कर दी उसी टाइम पीडीएफ अपलोड हो जाएगा, वैसा कुछ भी नहीं होगा। यहाँ पर हम उसके बारे में कुछ देर बाद डिस्कस करेंगे। और आपको बताना चाहूँगा कि Jkssb के किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो ना, सब कुछ आपके काम आने वाला है। और अगर आपने साइंस सेक्शन पहले से कवर किया है तो आप इसको एक टेस्ट की तरह मान के चल सकते हो कि ये आपके लिए टेस्ट है, आप अपना प्रिपरेशन वगैरह जो भी है उसको चेक कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पर स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन वन से पहले। उससे पहले आपको बताना चाहूँगा, ये सारा पीडीएफ मैंने आपको कल भी बताया था, जो भी क्वेश्चंस लिखे गए हैं ये सभी के सभी मेरे कज़न ओम के द्वारा लिखे गए हैं। तो सबसे पहले उसको थैंक यू बोलना चाहूँगा मैं, उसके बाद वीडियो को स्टार्ट करना चाहूँगा, क्योंकि अगर वो ना होता तो ये सारे क्वेश्चंस आज आपके लिए वीडियो पॉसिबल ना होती। 195 के करीब करीब क्वेश्चन उसने कल एक ही दिन में लिखे, और जो कल की वीडियो आई थी स्पेलिंग वाली, वो सारे भी उसने कंटेंट तैयार किया था, जितने भी क्वेश्चन थे उसी ने लिखे थे। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन। आपकी स्क्रीन में यहाँ पर कहा गया था SI unit of electric charge. SI unit बात की जा रही है इलेक्ट्रिक चार्ज की। एसआई यूनिट क्या होती है? एम्पेयर होती है, कूलम्ब होती है, या, या ये एसएल लिखा हुआ है, या फिर केल्विन होते हैं। इनमें से करेक्ट आंसर क्या हो रहेगा? ये ईएसयू लिखा गया है। तो जब हम बात करते हैं इलेक्ट्रिक चार्ज की, तो इलेक्ट्रिक चार्ज की जो एसआई यूनिट है वो कूलम्ब रहती है। तो बी ऑप्शन जो आपको सेकंड ऑप्शन देखने को मिल रहा है वो आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर बताना चाहूँगा डिटेल में अभी हम नहीं डिस्कस कर रहे, अभी सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और उनके आंसर डिस्कस कर रहे हैं। आपने अगर पहले कभी साइंस को नहीं पढ़ा तो जितने भी क्वेश्चन आज की वीडियो में होंगे सभी के सभी को याद कर लेना, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा ही आएगा। और आपको सबने पता लग जाएगा कितनी मेहनत पड़ी है इस वीडियो के पीछे। जब मैं सुबह से उठा हूँ तब से इसी वीडियो पे काम कर रहा था, जितने भी आंसर्स थे उनको वेरीफाई कर रहा था, एक आंसर की प्रोवाइड प्रॉपर प्रोवाइड किया, पीडीएफ वगैरह बनाया है, सभी इमेजेस को क्रॉप वगैरह करना पड़ता है। तो तकरीबन मुझे दो ढाई घंटे लगे सुबह से जब से उठा हूँ ये पीडीएफ तैयार करने में, और अभी सवा बारह बजे जाके आपके लिए वीडियो तैयार करो बिना ब्रेकफास्ट वगैरह किए। आगे चलते हैं, यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। कहा गया किलोवाट आवर की बात करें किसकी यूनिट है? किलोवाट आवर की बात करें ये एनर्जी की एसआई यूनिट है, तो एनर्जी जो यहाँ पे करेक्ट आंसर रहने वाला है। या फिर एग्जाम में आपका ऐसे भी आ सकता है कि एनर्जी की यूनिट क्या है, तो वहाँ पे आपको बताना पड़ेगा किलोवाट आवर जो है एनर्जी की यूनिट है। आपका जो घर में बिजली का बिल आता है इसी के हिसाब से आता है ना, किलोवाट आवर के हिसाब से, तो वो क्या है, कितनी एनर्जी आपने कंज्यूम की।
आगे चलते हैं, यहाँ पर कहा गया है इलेक्ट्रिक करंट की बात करें, इलेक्ट्रिक करंट को किसमें मेजर किया जाता है, वोल्ट में, कूलम्ब में, फैरेड में या फिर एम्पेयर में। तो इलेक्ट्रिक करंट को किसमें मेजर किया जाता है, एम्पेयर में किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर फोर आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। लाइट ईयर, लाइट ईयर की बात करें वो किसकी यूनिट है? क्या लाइट ईयर मतलब हम टाइम को मेजर करने के लिए यूज़ करते हैं या डिस्टेंस को मेजर करने के लिए यूज़ करते हैं, स्पीड ऑफ लाइट के लिए मेजर करते हैं, लाइट की इंटेंसिटी कितनी है उसके लिए यूज़ करते हैं। तो लाइट ईयर की बात करें, इसे हम यूज़ करते हैं डिस्टेंस मेजर करने के लिए, सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जब ज़्यादा बड़े बड़े डिस्टेंस की हम बात करते हैं ना, तब वहाँ पर हम लाइट ईयर यूज़ करते हैं। जैसे एस्ट्रोनॉमिकल टर्म्स में हम लाइट ईयर ही यूज़ करते हैं, मतलब एक साल में लाइट जो कितना ट्रैवल करती है उसको बोलते हैं लाइट ईयर डिस्टेंस वगैरह, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव की बात कर लेते हैं। कहा गया है which of the following instrument measures blood pressure. Blood pressure को किसके द्वारा मेजर किया जाता है? देखो प्रेशर की मेजरमेंट की बात करेंगे ना, तो प्रेशर किसकी हेल्प से मेजर किया जाता है? मैनोमीटर की हेल्प से प्रेशर को मेजर किया जाता है, मैनोमीटर की हेल्प से। अब ब्लड प्रेशर किसकी हेल्प से मेजर करते हैं? स्फिग्मोमैनोमीटर। मैनोमीटर तो है ही pressure measuring device, but blood pressure की जब हम बात करते हैं वो स्फिग्मोमैनोमीटर से हम मेजर करते हैं, तो जो थर्ड वाला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अब आपको पीडीएफ के बारे में बताना चाहूँगा, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो वीडियो को स्किप करके डायरेक्ट पीडीएफ की तरफ भागेंगे। मैं आपको बताना चाहूँगा आज तक जितने भी वीडियोस मैंने अपलोड किए हैं ना, मैं आपको खुद वहाँ पे पीडीएफ वगैरह अपलोड कर देता हूँ, किसी तरह की कंडीशन वहाँ पर रखता नहीं हूँ। बट आज की वीडियो में क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हैं, एक छोटी सी कंडीशन रख के चलूँगा। जैसे इस वीडियो में फाइव थाउजेंड व्यूज़ कंप्लीट होंगे ना, जैसे इस वीडियो में 5000 व्यूज़ कंप्लीट होंगे, आपको पीडीएफ मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, साथ ही साथ आपको आंसर की भी मिल जाएगी। क्योंकि ऐसे क्या होता है, मैं कई सारे पीडीएफ वगैरह अपलोड कर देता हूँ तो आप लोग वीडियो देखते नहीं और डायरेक्टली पीडीएफ की तरफ जंप करते हो और वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर लेते हो और आगे शेयर वगैरह करते हो, जो भी करते हो। मैं चाहता हूँ कि ये वीडियोज़ वगैरह शेयर हो, ये वीडियो जैसे आप देख रहे हो बाकी स्टूडेंट्स तक भी पहुँचनी चाहिए ना, इसलिए पहली बार मैं आज कंडीशन रख रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि जैसे ही फाइव थाउजेंड व्यूज़ आप जल्दी से जल्दी अचीव करवाओगे और उसके बाद मैं आपको पीडीएफ यहाँ पे अपलोड कर दूँगा। देखो फ्री में सब कुछ प्रोवाइड कर रहा हूँ, बड़ी मेहनत लगती है इन चीज़ों के पीछे, इसलिए ये सब कुछ कर रहा हूँ मैं ये। आगे चलते हैं, यहाँ पर कहा गया which of the following technological invention came first. इनमें से कौन सी इन्वेंशन जो पहले हुई थी? पहले टेलीग्राफ आया था, टेलीस्कोप आया था, टेलीफोन आया था, या फिर ये क्या लिखा हुआ टेलीटाइप आया था। तो इन सभी में से पहले क्या आया था तो आपको बताना चाहूँगा टेलीस्कोप सबसे पहले आया था, सेकंड वाला ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं डिस्टेंस ऑफ मूविंग ऑब्जेक्ट। हाँ, यहाँ पर बात की गई है कोई मूविंग ऑब्जेक्ट है उसके अगर हम डिस्टेंस, इसको मैं एक साइड में कर लेता हूँ, नीचे की तरफ कर लेता हूँ या ऊपर की तरफ कर लेता हूँ। यहाँ पर कहा गया जो डिस्टेंस होता है मूविंग ऑब्जेक्ट का वो कैसा होता है, पॉजिटिव हो सकता है, नेगेटिव हो सकता है, जीरो हो सकता है, फिर इनमें से कुछ भी हो सकता है। देखो जब हम डिस्प्लेसमेंट की बात करते हैं ना, तो डिस्प्लेसमेंट आपकी पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है, जीरो भी हो सकती है। बट जब हम डिस्टेंस की बात करेंगे, वो भी मूविंग ऑब्जेक्ट का, कोई मूव कर रहा है तो उसका डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव ही होगा। तो जो सेवन्थ क्वेश्चन की हम बात करेंगे इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। क्योंकि डिस्टेंस हमें पता है, एक बार यहाँ से यहाँ मूव कर गया, यहाँ मूव कर गया तो डिस्टेंस पॉजिटिव ही रहता रहेगा आपका, तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
आगे चलते हैं। Working of a rocket is based on the principle of of अगर हम रॉकेट की वर्किंग की बात करें वो किस प्रिंसिपल पे बेस्ड रहता है? Conservation of momentum, conservation of mass या फिर कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी या फिर कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम। तो जब हम रॉकेट की वर्किंग की बात करते हैं वो कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम पर बेस्ड रहता है। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, यहाँ पर कहा गया है Newton's first law is based upon, Newton के फर्स्ट लॉ की बात करें वो किसके ऊपर बेस्ड है? लॉ ऑफ ग्रेविटेशन के ऊपर बेस्ड है, लॉ ऑफ इनर्शिया जो कि गैलीलियो ने दिया था, बोथ वन एंड टू या फिर नन ऑफ द अबव। तो आपको बताना चाहूँगा न्यूटन का फर्स्ट लॉ जो है वो इनर्शिया के ऊपर बेस्ड है ना, तो सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, यहाँ पर कहा गया है an external force is required to take to keep a body in motion, who gives this idea. कहा गया था कि एक एक्सटर्नल फोर्स ज़रूरी है, कोई भी बॉडी मोशन में करना चाहती है ना उसके लिए एक्सटर्नल फोर्स ज़रूरी है। तो ये आइडिया किसने दिया था? क्या ये आइडिया गैलीलियो ने दिया था या एरिस्टोटल ने, आइंस्टाइन ने या फिर न्यूटन ने? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा यह आइडिया जो एरिस्टोटल ने दिया था, सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, एसआई यूनिट पूछे गए प्रेशर की। प्रेशर की एसआई यूनिट क्या होता है? प्रेशर का फॉर्मूला क्या होता है? फोर्स पर यूनिट एरिया ना, तो फोर्स की एसआई यूनिट होती है न्यूटन और एरिया की होती है मीटर स्क्वायर, तो प्रेशर की एसआई यूनिट क्या हो जाएगी? न्यूटन पर स्क्वायर मीटर ना, तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। प्रेशर क्या है? एक वेक्टर क्वांटिटी है, स्केलर है, टेंसर है, आइदर वन और थ्री। प्रेशर के बारे में आपको बताना चाहूँगा, प्रेशर जो है स्केलर क्वांटिटी है, सेकंड ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट रहेगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। यहाँ पर कहा गया shape of a rain drop is spherical. Rain drop जो होता है ना, बारिश की जो बूंद रहती है उसकी जो शेप रहती है वो स्फेरिकल रहती है, स्फेरिकल टाइप की रहती है ना, वो क्यों? विस्कोसिटी के कारण, सरफेस टेंशन के कारण, इलास्टिसिटी के कारण या ग्रेविटेशन के कारण। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर रहेगा वो ऑप्शन नंबर टू रहेगा, सरफेस टेंशन। हालांकि सरफेस टेंशन मैं आपको बताना चाहूँगा, मैंने बीटेक किया ना टेक्निकल में, इसके ऊपर पूरा पूरा एक टॉपिक रहता है, मतलब जैसे चैप्टर रहता है ना उस तरह का इतना बड़ा टॉपिक रहता है सरफेस टेंशन का। तो उसके पीछे सारी कहानी किसकी है? स्फेरिकल जो रेन ड्रॉप स्फेरिकल होती है उसके पीछे की सारी कहानी है सरफेस टेंशन की, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात करेंगे। Who defined the law of gravitation? Law of gravitation किसने डिफाइन किया था? किसने दिया था? न्यूटन ने, आर्किमिडीज ने, गैलीलियो ने या फिर फैराडे ने? तो जब हम बात करते हैं ग्रेविटेशन के लॉ के, तो ये किसने दिया था? ये चलो मैं आपके लिए छोड़ता हूँ, ये आपने मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का। आंसर में ए बी सी डी या मत बोलना, नाम बता देना है, न्यूटन बोल देना, आर्किमिडीज, गैलीलियो, फैराडे, इस तरह से बताना। आगे चलते हैं, कुछ टास्क आपको भी देते जाऊंगा, ठीक है। बॉइलिंग पॉइंट की बात की जाए, वाटर का बॉइलिंग पॉइंट क्या रहता है? अब यहाँ पे सेल्सियस में नहीं गिवन है, अब आपको यहाँ से बताना चाहूँगा, मेरा इंटरव्यू हुआ था ना, चलो अगर सेल्सियस की बात करें तो अगर आप बोलोगे हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है तो ये आपका आंसर गलत हो जाएगा। हालांकि हम कहते हैं कि जो वाटर का बॉइलिंग पॉइंट है वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस रहता है। मेरा जब इंटरव्यू हुआ था तब मुझसे यही पूछा गया था कि बताओ बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर कितना रहता है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस रहता है या फिर फिफ्टी डिग्री सेल्सियस रहता है। देखने में तो सिंपल सा क्वेश्चन था, कहा गया था कि बॉइलिंग पॉइंट वाटर का हंड्रेड डिग्री सेल्सियस रहता है या फिर फिफ्टी डिग्री सेल्सियस रहता है। तो अगर आप कहते हैं वहाँ पर कि हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है तो आपका आंसर गलत हो जाता।
जब हम बात करते हैं ना बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर की, 100 डिग्री सेल्सियस तो रहता है, बट वहाँ पे एटमॉस्फेरिक पे भी देखना पड़ता है कि जो स्टैंडर्ड एटमॉस्फेयर होता है ना, जो कंडीशंस होती हैं उसमें वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर रहता है। मतलब वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर की जब हम बात करेंगे ना, तब आपका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो 100 डिग्री सेल्सियस रहता है। ऐसे पहाड़ों में चले जाओगे ना, हाइट में चले जाओगे तो वाटर जल्दी बॉईल करना स्टार्ट हो जाता है। जैसे जैसे हाइट में जाते जाओगे तो वाटर जल्दी जल्दी बॉयल होता जाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, 100 डिग्री सेल्सियस पे वाटर बॉयल नहीं होता, वो 100 डिग्री सेल्सियस पे तभी बॉयल होगा जब आप पर्टिकुलरली बताओगे कि इतना एटमॉस्फेरिक प्रेशर है। प्रेशर के अकॉर्डिंग जो बॉइलिंग पॉइंट है वो वेरी करता रहता है। तो यहाँ पर हम बात करें, अगर हम स्टैंडर्ड एटमॉस्फेरिक कंडीशंस मान के चलें तो बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर कितना रहता है, वो 100 डिग्री सेल्सियस रहता है। बट यहाँ पे फ़ारेनहाइट में पूछा गया है ना, तो फ़ारेनहाइट में आपको बताना पड़ेगा। तो फ़ारेनहाइट में कितना रहता है, 212 डिग्री फ़ारेनहाइट रहता है। ठीक है, इतना क्लियर हो गया, ये याद रखना, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। आगे चलते हैं, कहा गया रेफ्रिजरेटर की बात करें, रेफ्रिजरेटर के ऊपर तो हमारी पूरी पूरी एक बुक थी ना बीटेक में, तो कहा गया रेफ्रिजरेटर जो है वो किस प्रिंसिपल के ऊपर बेस करता है, किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है। रेफ्रिजरेटर की बात करें, ऑस्मोसिस पे, सेंट्रीफ्यूगेशन में, डिस्पर्शन, डिस्पर्शन में या इवेपोरेशन में। तो रेफ्रिजरेटर जो है ना वो इवेपोरेशन के प्रिंसिपल पे वर्क करता है। बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये और बड़ा ही इंटरेस्टिंग भी है। तो फोर्थ ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, यहाँ पर कहा गया sound having a frequency of 20 hertz to 200 hertz are known as. ऐसा साउंड जिसकी फ्रीक्वेंसी जो रेंज रहती है वो 20 हर्ट्ज से लेकर 2000 हर्ट्ज तक रहती है, उन्हें क्या कहते हैं हम? उन्हें हम ऑडिबल साउंड कहते हैं या अल्ट्रासोनिक कहते हैं, इंफ्रासोनिक कहते हैं, मेगासोनिक कहते हैं। देखो ये जो है ना ये ऑडिबल रेंज है, जिसको आप सुन सकते हो ना, ये वो वाली रेंज है, तो इसको ऑडिबल साउंड कहते हैं, इस फ्रीक्वेंसी रेंज वाली साउंड को। क्वेश्चन नंबर 18 की बात कर लेते हैं। कहा गया sound can not pass through, sound कहाँ से नहीं पास हो सकता है, वाटर, स्टील, एयर या वैक्यूम। तो साउंड जो है वो वैक्यूम से नहीं पास हो सकता, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि वैक्यूम में कोई एयर वगैरह है नहीं, तो वहाँ पे वाइब्रेशन होना पॉसिबल नहीं है, तो साउंड वहाँ से कैसे ट्रैवल करेगा, तो साउंड कहाँ से नहीं पास हो सकता, वैक्यूम से पास नहीं हो सकता। डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। कहा गया है among the following materials sound travel fastest in, sound कब से सबसे ज़्यादा फास्ट कहाँ पे ट्रैवल करेगा, स्टील, एयर, वैक्यूम या वाटर। तो साउंड जो है सबसे ज़्यादा जो ट्रैवल करेगा, फास्ट ट्रैवल करेगा, वो स्टील में ट्रैवल करेगा। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपको बताना चाहूँगा हमारा Instagram वगैरह भी Jklatestinfo के नाम से, ट्विटर भी इसी नाम से, टेलीग्राम भी इसी नाम से आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे भी आपको अपडेट वगैरह मिलते रहते हैं, तो आपको ज्वाइन कर लेना चाहिए वो सब भी। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, क्वेश्चन नंबर 20 की बात कर लेते हैं। यहाँ पर कहा गया है which unit is measure to, which unit is used to measure noise, मतलब नॉइज़ की यूनिट क्या है, किसमें मेजर करते हो आप, डेसिबल में, हर्ट्ज में, ओम्स या वोल्ट में। जब हम नॉइज़ की बात करते हैं उसे डेसिबल में मेजर किया जाता है, तो फर्स्ट ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। कहा गया है what does sonar stand for, sonar की फुल फॉर्म आपसे पूछे गए, सिंपल लैंग्वेज में कहा जाए तो सोनार की फुल फॉर्म क्या रहती है, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग जो है वो सोनार की फुल फॉर्म रहती है। थर्ड ऑप्शन को करेक्ट हो जाएगा।
आगे चलते कहा गया speed of light in vacuum. Vacuum में लाइट की स्पीड कितनी रहती है? स्पीड जो लाइट की वो सबसे ज़्यादा कहाँ पे रहती है? सबसे ज़्यादा स्पीड लाइट की वैक्यूम में ही रहती है, क्योंकि वहाँ पे किसी तरह की डिस्टर्बेंस उनको होनी नहीं है, तो लाइट आराम से ट्रैवल करेगी। बट होती कितनी है वो आपसे पूछा गया है। तो देखो three into ten raise to power eight metre per second रहती है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। स्पीड ऑफ लाइट ये रहती है, और ऑब्वियसली होता है आप सुनते भी होगे, आपको याद भी होगा। तो ये क्वेश्चन जो है ट्वेंटी टू का डी ऑप्शन यानी कि फोर्थ ऑप्शन पर करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, कहा गया ऑप्टिकल फाइबर्स। भाई ऑप्टिकल फाइबर की बहुत ज़रूरत रहती है हमारे jammu kashmir में, आजकल लाइट वगैरह तो है नहीं, तो जियो तो हर जगह पहुंचा नहीं है, तो बाकी जो है वो ऑप्टिकल फाइबर की ज़रूरत तो है ही यहाँ पर। तो ऑप्टिकल फाइबर्स किस फिनोमेना पर बेस्ड रहते हैं? Interference, dispersion, diffraction, total internal reflection. तो ऑप्टिकल फाइबर की बात करें वो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पर बेस्ड रहते हैं। आप अगर ऑप्टिकल फाइबर की तार वगैरह देखोगे तो अंदर कांच होता है इसके अंदर, बड़े आसानी से ब्रेक वगैरह भी हो जाती है ये वाली, तो बड़े ध्यान से रखना पड़ता है। अगर नेट वगैरह लगाओगे ना ऑप्टिकल फाइबर तो कोशिश करना वायर बेंड ना हो। जियो का तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई और लगाओगे तो वायर को बेंड नहीं होने देना। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की बात कर लेते हैं। कहा गया है which of the following colour has the least frequency. कौन सा ऐसा कलर है जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे कम होती है? तो आप देखते हो ना विबग्योर वाला पैटर्न आपको देखने को मिलता है। रेनबो की बात करें वहाँ पे विबग्योर वाला पैटर्न आपको देखने को मिलता है इस तरह से। तो यहाँ पे कहा गया रेड कलर की बात करें ना, इसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है, रेड कलर की वेवलेंथ ज़्यादा होती है, बट इसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है ना वो इसकी कम होती है। वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। याद कैसे रखोगे? देखो सबसे कम फ्रीक्वेंसी किसकी होगी? सबसे कम फ्रीक्वेंसी होगी रेड कलर की। क्यों? क्योंकि रेड कलर की वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है, यहाँ से आप पता कर सकते हो। बट आपको पता होगा जो ट्रैफिक लाइट वगैरह होती है वो रेड लाइट के कलर के क्यों होते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया ना रेड कलर की वेवलेंथ सबसे ज़्यादा है। दूर दूर तक अगर आपको बात करनी चाहिए ना तो रेड लाइट जो है वो काफ़ी दूर तक ट्रैवल कर सकती है। काफ़ी दूर से कोई इंसान आ रहा होगा ना, उसको रेड लाइट दिख जाएगी तो उसको पता लग जाएगा हाँ रेड सिग्नल है तो मुझे ब्रेक लगा देनी चाहिए। इसलिए जो रेड लाइट ट्रैफिक लाइट में आप रोकने के लिए गाड़ियों को सिग्नल यूज़ करते हो ना, वो रेड कलर का यूज़ करते हो, वेवलेंथ ज़्यादा होती है, फ्रीक्वेंसी कम होती है। आगे चलते यहाँ पे कहा गया पर्सन सफरिंग फ्रॉम मायोपिया, जो भी पर्सन मायोपिया से सफ़र कर रहे होते हैं उन्हें कौन सी लेंस यूज़ करनी चाहिए। तो मुझे भी मायोपिया की प्रॉब्लम है। मायोपिया मतलब इसे शॉर्ट साइटेडनेस भी कहा जाता है, जिन लोगों को दूर का अच्छे से दिखता नहीं है उनको मायोपिया की प्रॉब्लम रहती है। तो मायोपिया को किससे क्योर किया जा सकता है, कौन सी लेंस यूज़ की जाती है? Convex lens, concave lens, plano convex lens या प्लानो कनकेव लेंस। तो मायोपिया की बात करें इसके लिए कनकेव लेंस को यूज़ किया जाता है। ऑप्शन नंबर टू आपको करेक्ट हो जाएगा और इसकी जो पावर है वो नेगेटिव में रहती है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। हाइपरमेट्रोपिया या फिर लॉन्ग साइटेडनेस की बात करें, जिनके पास की चीज़ अच्छे से नहीं दिखती उनके लिए कौन सी लेंस यूज़ की जाती है? तो उनके लिए यूज़ की जाती है कन्वेक्स लेंस। फोर्थ वाला ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, कहा गया the best conductor of electricity among the following is, इनमें से कौन सा है बेस्ट कंडक्टर इलेक्ट्रिसिटी का? तो बेस्ट कंडक्टर इलेक्ट्रिसिटी का इनमें से जो है वो है हमारे पास सिल्वर। बट आपका होगा सिल्वर को हर जगह यूज़ क्यों नहीं जाता है, महंगा भी तो होता है, इसलिए हर जगह सिल्वर को हम यूज़ नहीं कर सकते। आगे चलते कहा गया था filament of light bulb is made up of, जो फिलामेंट होता है ना बल्ब का वो किसका बना होता है? प्लेटिनम का, टैंटलम का, टंगस्टन का या एंटीमोनी का। जो फिलामेंट होता है बल्ब का वो टंगस्टन का बना होता है, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कहा गया है which of the following is the latest discovered state of matter. अभी रिसेंटली, रिसेंटली क्या मतलब इन चारों में से ना लेटेस्ट डिस्कवर्ड स्टेट कौन सी है मैटर की, सॉलिड, गैस, प्लाज्मा या बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। तो देखो सॉलिड, लिक्विड, गैस, आपको पता है पाँच स्टेट होती है मैटर की, एक सॉलिड होती है, एक लिक्विड होती है, एक गैस होता है, एक प्लाज्मा होता है, एक बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट होता है। तो जो सबसे लेटेस्ट स्टेट है वो कौन सी है, वो बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट ही है ना, तो फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, यहाँ पे कहा गया conversion of liquid to gases. देखो लिक्विड का गैस में कन्वर्ट होना क्या कहते हैं उसे, ऑब्वियस सी बात है लिक्विड था आपके पास, उसका गैस बन गया तो उसको इवेपोरेशन कहेंगे ना, थर्ड ऑप्शन आप यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 31 की बात कर लेते हैं। कहा गया boiling point of water is, ये हम मेरे ख्याल से पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, 212 डिग्री फ़ारेनहाइट रहेगा स्टैंडर्ड एटमॉस्फेरिक कंडीशंस में। आगे चलते हैं यहाँ पर कहा गया है in nuclear reactor, nuclear reactor की बात करें तो ग्रेफाइट को यूज़ किया जाता है किसकी तरह, ऑब्वियस सी बात है आपने न्यूक्लियर रिएक्टर के बारे में पढ़ा हुआ है तो वहाँ पे ग्रेफाइट को मॉडरेटर की तरह यूज़ किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर 3 आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 33 की बात करेंगे, ओर ऑफ एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम की ओर कौन सी रहती है, बॉक्साइट। इसका आंसर आप मुझे बताओ कि एल्यूमिनियम की ओर कौन सी है, उसका करेक्ट आंसर क्या होगा, option number A, B, C या डी। नाम लिख के मुझे बता देना इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। ये एक टास्क और आपके लिए दिया है, इसका आंसर आपने मुझे बताना है। Which one among the following is not an inert gas, इनमें से कौन सी ऐसी है जो इनर्ट गैस नहीं है। तो ऑब्वियसली बात है, हमें पता है अगर आपने पीरियोडिक टेबल के बारे में पढ़ा है, एटीन ग्रुप के बारे में पढ़ा है, तो वहाँ पे हाइड्रोजन तो देखने को मिलता नहीं, इसका मतलब इनर्ट गैस कौन सी नहीं है, हाइड्रोजन नहीं है, तो हाइड्रोजन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते क्वेश्चन नंबर 35 की बात कर लेते हैं। यहाँ पर कहा गया which among the following is popularly called laughing gas. Laughing gas किसे कहा जाता है, तो ये आपको बताना है। लॉफिंग गैस की जब हम बात करते हैं, नाइट्रस ऑक्साइड को लॉफिंग गैस कहा जाता है, याद रखना है। देखो इतने आपको फिर से रिपीट करूंगा, अगर आपको पहले से क्वेश्चन आंसर पता है तो आपका ये टेस्ट हो रहा है, अगर नहीं पता, साइंस को डीप में नहीं पढ़ा, तो ये सारे के सारे क्वेश्चन याद कर लेना, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। कहा गया है the gas that is used, एक second, the gas that is used in the manufacture of vanaspati, vanaspati घी की बात करते हैं ना, उसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए कौन सी गैस को यूज़ किया जाता है, यहाँ पे वो पूछा गया है। क्या हम उसके लिए ऑक्सीजन को यूज़ करते हैं, क्या कार्बन डाइऑक्साइड को यूज़ करते हैं, हाइड्रोजन को या फिर नाइट्रोजन को। जब हम वनस्पति की बात करते हैं उसके लिए हम हाइड्रोजन गैस को यूज़ करते हैं, थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, कहा गया कर्ड इज, कर्ड दही की बात करें ना, थोड़ा खट्टा होता है, किसके कारण होता है, वो कौन से एसिड के कारण होता है ऐसा, तो अगर हम दही की बात करें वो लैक्टिक एसिड के कारण होता है, सेकंड ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। पीएच वैल्यू की बात करें, एसिडिक सोल्यूशन है ना, उसका पीएच वैल्यू क्या रहता है, सेवन, सेवन से कम, तो इतना तो पता होगा कि पीएच वैल्यू की बात करें वो हमेशा सेवन से कम रहता है, तो लेस देन सेवन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा जब हम एसिड की बात करते हैं। बेस की बात करेंगे सेवन से ज़्यादा होगा, और अगर वो पीएच स्केल में आंसर सेवन आ जाएगा, वैल्यू सेवन होगी तो वो बेसिक सोल्यूशन होगा। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कहा गया है which acid is released when an ant bite. जब आपको कोई चींटी बाइट करती है ना तो कौन सा एसिड निकलता है वहाँ से, हाइड्रोक्लोरिक, फॉर्मिक, एसिटिक या फॉस्फोरिक एसिड। जब हम चींटी की बाइट की बात करेंगे तो वहाँ से फॉर्मिक एसिड निकलता है, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा।
ह्यूमन बॉडी का पीएच कैसा रहता है? हमारी बॉडी का पीएच कैसा रहता है? एसिडिक रहता है थोड़ा थोड़ा ज़्यादा एसिडिक, थोड़ा बेसिक ज़्यादा बेसिक रहता है। हम ह्यूमन बॉडी की बात करें तो हमारा जो पीएच रहता है ना वो स्लाइटली थोड़ा थोड़ा बेसिक रहता है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया which of the following is the most common kidney stone forming compound. जो किडनी पथरी होती है ना, आप कहते हो किडनी स्टोन हो गया है, उसका जो बनाने का जो बेसिक कंपाउंड रहता है, कॉमनली कौन सा कंपाउंड वहाँ पर रहता है वो आपको बताना है। किडनी की हम जो पथरी होती है ना, सिंपल लैंग्वेज हम कहते हैं, उसकी हम बात कर रहे हैं, वो कौन सा रहता है। तो यहाँ पे कई सारे ऑप्शन आपके सामने स्क्रीन में है। क्या वो कैल्शियम ऑक्सलेट रहता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड रहता है, सोडियम बाइकार्बोनेट रहता है या फिर मैग्नीशियम सिट्रेट रहता है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर रहने वाला है वो कैल्शियम ऑक्सलेट, ए ऑप्शन आपका करेक्ट रहने वाला है। आगे चलते हैं, यहाँ पर कहा गया है which gas is used as a fire extinguisher. कौन सी गैस को हम फायर एक्सटिंग्विशर में यूज़ करते हैं? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर रहने वाला है वो है ऑप्शन नंबर ए, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड को फायर एक्सटिंग्विशर में यूज़ किया जाता है। आगे बात कर रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, पेट्रोलियम में किस किस का मिक्सचर होता है? पेट्रोलियम की बात करें, ऑब्वियसली बात है ना, पेट्रोलियम तो किसका मिक्सचर है? कार्बोहाइड्रेट्स का है, कार्बोनेट्स का है, हाइड्रोकार्बन्स का है या फिर कार्बाइड्स का है। तो पेट्रोलियम हाइड्रोकार्बन्स का मिक्सचर है, आपको चेन दिखते हुए अच्छी वाली, तो हाइड्रोकार्बन्स यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, ड्राई आइस का एक और नाम क्या होता है आपसे सिंपली पूछा गया है। तो ड्राई आइस किसको बोलते हैं? फ्रोजन कार्बन डाइऑक्साइड की बात कर लो या सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड की बात कर लो, उसे ड्राई आइस कहा जाता है। आगे चलते कहा गया है which of the following, pencils बनाने के लिए किसका यूज़ किया जाता है? चारकोल का, बोन ब्लैक का, ब्लैक ऐश का, ग्रेफाइट का। तो चार पेंसिल की बात करें उसके लिए हम ग्रेफाइट को यूज़ करते हैं, तो ऑप्शन नंबर फोर आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, ये जो फॉर्मूला आपको देखने को मिल रहा है ना C twelve H twenty two O eleven, इसे क्या कहा जाता है? सैंड, शुगर, साल्ट या फिर क्ले, इसे क्या कहा जाता है? जब हम बात करते हैं C twelve H twenty two O eleven, ये फॉर्मूला है शुगर का, तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपके एग्जाम में ऐसा भी हो सकता है कि शुगर का केमिकल फॉर्मूला क्या होगा, आपको बताना पड़ेगा, ये होता है। हम जब कॉलेज में थे ना, क्रिकेट वगैरह खेला करते थे इवनिंग में, तो क्रिकेट खेल के जब वापस आना तो ग्लूकोज की ज़रूरत पड़ती थी, वहाँ पे गर्मियों का टाइम था, तो ग्लूकोज तो वहाँ पे कभी कभी अवेलेबल नहीं होता था। हम क्या करते थे, शुगर को पानी में मिक्स करते थे, जो चीनी है उसको पानी में डालोगे तो ब्रेक डाउन हो जाएगा, तो वहाँ पे ग्लूकोज भी मिलता था ना, थोड़ा थोड़ा ग्लूकोज वहाँ से हमारा बन जाता था। मतलब पानी में चीनी को मिक्स किया और थोड़ा सा वो पी लिया, हालांकि थोड़ा अजीब लगता था बट पी लेते थे क्योंकि ग्लूकोज की ज़रूरत है ना बॉडी को, तो वहाँ से पूरा कर लेते थे हम ऐसे। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, कहा गया है which of the following is a green is not a green house gas. इनमें से कौन सी जो है, अच्छा कौन सी है ग्रीन हाउस गैस, आपको वो बताना है यहाँ पर। नाइट्रोजन, हीलियम, सल्फर डाइऑक्साइड या फिर कार्बन डाइऑक्साइड। तो इनमें से ग्रीन हाउस गैस कौन सी है वो आपको बताना था, तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है ग्रीन हाउस गैस है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट में कहा गया है ताजमहल जो है वो किसके कारण अफेक्ट हो रहा है। ताजमहल की जब हम बात करते हैं उस पर किसके कारण वो अफेक्ट हो रहा है, वो एसिड रेन के कारण हो रहा है ना, तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। डीएनए की फुल फॉर्म पूछी गई है कि डीएनए की फुल फॉर्म यहाँ पर क्या रहती है, तो डी ऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड रहती है, फोर्थ ऑप्शन आपको करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, कहा गया है which is called suicidal bag. इनमें से सुसाइडल बैग किसको कहा जाता है, सेंट्रोसोम को, लाइसोसोम को, मेसोसोम को या क्रोमोसोम को। तो सुसाइडल बैग जो है वो लाइसोसोम को कहा जाता है, क्योंकि अगर किसी भी तरह की प्रॉब्लम वगैरह होगी ना, ये अपने आप को पूरी तरह से खराब कर देते हैं, मतलब बस कर देते हैं अपने आप को पूरी तरह से, इसलिए लाइसोसोम को सुसाइडल बैग भी कहा जाता है। सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिफ्टी हमारी हो चुकी है, आगे बढ़ते सेंचुरी की तरफ। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन की बात करें, कहा गया है which of the following is known as the power house of cell.
सेल का पावर हाउस किसे कहा जाता है? तो सेल का पावर हाउस माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा। सेल नाम पहली बार किसने दिया था? रॉबर्ट हुक ने, रॉबर्ट ब्राउन ने, मेंडल या सी बैंडा ने। तो सेल की बात करें, पहली बार ये नाम किसने दिया था? रॉबर्ट हुक ने दिया था। डिस्कवर्ड सेल किसने किए थे? रॉबर्ट हुक ने। डेड सेल पहली बार डिस्कवर किया था। ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा। कहा गया which vitamin among the following is crucial for blood clotting. अब ये तो मैं आपको कल ही करवा चुका हूँ, कल की वीडियो में विटामिन की ट्रिक्स वगैरह करवा चुका हूँ। तो ब्लड क्लॉटिंग के लिए कौन सी जो विटामिन है वो क्रूशियल है? तो मैंने आपको कहा था ना कैसे क्लॉट बन रहा है, तो विटामिन के यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कहा गया which disease is caused by iodine deficiency. Iodine की कमी के कारण कौन सी डिजीज होती है? तो गोइटर होता है ना, सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते कहा गया disease caused by the deficiency of vitamin B. Vitamin B की कमी से कौन सा होता है? विटामिन बी की बात करें तो बेरी बेरी होता है ना, ऑप्शन नंबर फोर आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की हम यहाँ पर बात कर लेते हैं। गोइटर की बात कर लो, ये अगर हम बात करें goitre of the thyroid gland is caused by the deficiency of goitre किसकी कमी के कारण होता है? आयोडीन की कमी के कारण होता है ना, तो ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, यहाँ पे कहा गया richest source of vitamin A. Vitamin A का रिचेस्ट सोर्स इनमें से कौन सा है वो आपको बताना है। तो विटामिन ए की बात करें, रिचेस्ट सोर्स इनमें से कैरेट ही है, आपको पता ही होगा। Deficiency of vitamin A, vitamin A की कमी के कारण क्या होता है? नाइट ब्लाइंडनेस होता है ना, कल हमने डिस्कस किया था, थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सलीवा जो है किसकी डाइजेशन में हेल्प करता है? फैट्स, प्रोटीन, फाइबर, स्टार्च। तो स्टार्च जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सलेवा जब हम माउथ में बात करें, डाइजेशन हमारे माउथ में स्टार्ट हो जाता है। सलेवा से जो एमाइलेस निकलता है ना, एंजाइम निकलता है, तो वहाँ पे कार्ब की डाइजेशन स्टार्ट हो जाती है, तो कार्ब को हम स्टार्च भी कहते हैं। फोर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, ब्लड का वॉल्यूम कितना रहता है ह्यूमन एडल्ट में? ह्यूमन एडल्ट की बात करें उसमें ब्लड का वॉल्यूम कितना रहता है, तो आपको बताना चाहूँगा, आप सभी को पता भी होगा, पाँच से छः लीटर तक रहता है। फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन की बात करें, एक मिनट में ह्यूमन हार्ट कितनी बार बीट करता है? तो यहाँ पे सेवेंटी टाइम्स बीट करता है ना, तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू की बात कर लेते हैं, नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना रहता है? One twenty by eighty M M रहता है ना, तो ये करेक्ट हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, स्मॉलेस्ट ब्लड वेसल कौन सी रहती है? तो वो कैपिलरी रहती है, फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। कब से फर्स्ट ऑप्शन ही आंसर आ रहा है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ब्लड प्लाज्मा। ब्लड प्लाज्मा का पीएच कितना होता है? तो जब एग्जाम में कई बार ऐसे क्वेश्चन आया भी हुआ है, ब्लड प्लाज्मा की बात करें पीएच इसका सेवन पॉइंट फोर रहता है। आगे चलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किडनी जो है किसका पार्ट है? किडनी इनमें से कौन से सिस्टम का पार्ट है? तो किडनी की हम बात करते हैं वो एक्सक्रीटरी सिस्टम का पार्ट है ना, तो फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्लियर हो गया। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करें, total number of bones in man, हमारे इंसानों की बात करें टोटल नंबर ऑफ बोन्स कितनी रहती है? वो रहती है यहाँ पे two seventy, three sixty, two zero six या फिर फाइव हंड्रेड। तो टू जीरो सिक्स रहती है, बचपन से पढ़ते आए हैं, थर्ड ऑप्शन पर करेक्ट हो जाएगा।
आगे चलते हैं, आपको बताना चाहूँगा हम वीडियो में 2000 लाइक का टारगेट रख के चलते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप वीडियो को लाइक करोगे और ये टारगेट अचीव करवाने में हमारी हेल्प करोगे। काफ़ी टाइम हो गया हमने टारगेट अचीव नहीं किया है, मुझे उम्मीद है आज आप ये टारगेट अचीव करवाओगे। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर करना, जितने स्टूडेंट्स तक वीडियो पहुंचा सकते हो ज़रूर पहुंचा देना, क्योंकि आगे अगर आप इस तरह से मोटिवेट करोगे ना तो आपके लिए और भी बढ़िया कंटेंट आएगा। इस तरह की और भी वीडियोस आपके लिए आएंगे जहाँ पर एक दिन में आपसे 10 से 20 क्वेश्चन नहीं डिस्कस करूँगा, एक दिन में दो सौ दो सौ क्वेश्चन डिस्कस किया करूँगा। आगे चलते क्वेश्चन नंबर 67 की बात कर लेते हैं। कहा गया है एक न्यू बॉर्न बेबी की बात करें उसमें कितनी हड्डियाँ होती हैं, कितनी बोन्स होती है, 300 रहती है ना, ऑप्शन नंबर 1 करेक्ट हो जाएगा। Which of the following is not the part of nervous system? Nervous system का इनमें से क्या पार्ट नहीं रहता? ब्रेन भी है, नर्व्स भी है, स्पाइनल कॉर्ड भी है, सिर्फ ब्लड ही है जो नर्वस सिस्टम का पार्ट नहीं रहता। थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कहा गया है which hormone is produced by the testis of male. Male के जो टेस्टिस होते हैं ना, वहाँ से कौन सा हार्मोन निकलता है? तो टेस्टोस्टेरोन निकलता है, तो फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं वर्ल्ड वर्ल्ड एड्स डे कब होता है? फर्स्ट दिसंबर को होता है ना, तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Which of the following was the first antibiotic discovered by Alexander Fleming in 1928? पहला एंटीबायोटिक कौन सा था जो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा 1928 में डिस्कवर किया गया था? तो पेनिसिलिन था ना, फर्स्ट ऑप्शन जो है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। जैसे आज के टाइम पे कोरोना की बात करें, कोई वैक्सीन वगैरह है नहीं तो लोग मर जाते थे, मर कई लोग मर भी रहे हैं जो ठीक नहीं हो पाते, तो उस टाइम पेनिसिलिन का था, एंटीबायोटिक का किसी भी तरह का इंजेक्शन वगैरह नहीं था तो लोग वैसे मर जाते थे। आगे चलेंगे, वर्ल्ड नो तंबाकू डे कब होता है ये आपको बताना पड़ेगा। तो वर्ल्ड नो तंबाकू डे जो है वो थर्टी फर्स्ट मई को होता है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की <clears throat> सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात कर लेते, कहा गया है what does homo sapiens stand for. Homo sapiens की स्टार्ट बात करें वो किसके लिए हम बात करते हैं? होमो सेपियंस हम ह्यूमन ग्रुप की बात करते हैं, ह्यूमन ह्यूमन बींग्स लिए यूज़ करते हैं। सिंपल सी बात है, सेकंड ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर हम बात करते हैं, कहा गया which of the following is the study of spider. Spider की स्टडी को क्या कहा जाता है? तो एरेक्नोलॉजी कहा जाता है ना, एरेक्नोलॉजी कहा जाता है, ऑप्शन नंबर 1 करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते कहा गया branch of science dealing with the study of fossils, मतलब फॉसिल्स की स्टडी को क्या कहा जाता है वो आपसे पूछा गया है, तो पैलेंटोलॉजी कहा जाता है, तो थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर हो गया। आगे चलते यहाँ पे कहा गया यूनिट्स ऑफ एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन की यूनिट क्या होती है? तो मीटर पर सेकंड स्क्वायर रहती है ना, मीटर पर सेकंड स्क्वायर रहती है, तो बी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते यहाँ पर कहा गया यूनिट फॉर वेलोसिटी, वेलोसिटी की ऐसा यूनिट क्या रहती है यहाँ पर आपसे वो पूछा गया है, तो मीटर पर सेकंड रहती है, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। कहा गया defect of colour blindness can be remedied by the, हाँ अगर हम कलर ब्लाइंडनेस की बात करें कौन से लेंस यूज़ करके ठीक कर सकते हो? Concave lens, convex lens, cylindrical lens है, कुछ भी नहीं। देखो कलर ब्लाइंडनेस की बात करूँ ना, यहाँ पे कोई भी लेंस यहाँ पे काम नहीं आती, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, नन ऑफ द अबव। आगे चलते हैं, कहा गया radioactivity is measured by, radioactivity जो है वो किसके द्वारा मेजर की जाती है, किसके द्वारा मेजर की गई थी? गैगर मुलर के बारे में बात करें, पोलरीमीटर, कैलोरीमीटर या कोलोरीमीटर। तो यहाँ पे देखो पहली बार किसने इसको किया था मेजर वगैरह, तो वो गाइगर मुलर की बात करें, काउंटर की बात करें, ये नाम है, इनके द्वारा मेजर किया गया था और ये इसको यूज़ भी किया जाता है इस टर्म को रेडियो एक्टिविटी को मेजर करने के लिए।
Which of the following is the lightest gas, इनमें से सबसे हल्की गैस कौन सी है वो आपको बताना है। तो इनमें से जो सबसे हल्की गैस है वो हमारे पास हाइड्रोजन आती है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। केमिकल नेम क्या है यूरिया का, वो आपको बताना है। यूरिया का केमिकल नेम क्या रहता है, बड़े बड़े एग्जाम में क्वेश्चन है, कार्बामाइड जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, which of these is not a mosquito borne disease, इनमें से कौन सा जो मॉस्किटो की हेल्प से नहीं होता। तो गोइटर आपको पता है आयोडीन की कमी के कारण होता है, यहाँ पे मॉस्किटो कोई लेना देना नहीं है, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते कहा गया सोडियम मेटल, सोडियम मेटल किस में रखा जाता है, वाटर में, अल्कोहल में, पेट्रोल में, केरोसिन में। तो सोडियम मेटल को कभी भी आप खुले में नहीं छोड़ते, वो जल्दी रिएक्ट कर जाता है, तो सोडियम मेटल को केरोसिन में रखा जाता है। एक बार भैया जो बड़े भैया जो हैं वो केरोसिन लेकर आए थे घर में, कहीं सोडियम जो कहीं से लेबोरेटरी वगैरह से लेकर आए थे, तो ऐसे पंगे वगैरह कर रहे थे, तो वो उसको मतलब केरोसिन में रखा नहीं था, ऐसे ही बाहर निकाला जैसे ही वो सीधा जंप किया तो सीधा मम्मी की आंखों में जाकर लगा था, आईब्रो वाले साइड में जाकर, तो वहाँ पे खड्डा पड़ गया था। तो इसलिए हम सोडियम मेटल की बात करते हैं ना, इसे हमेशा केरोसिन में डाल के रखा जाता है, ओपनली से कभी नहीं रखा जाता। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, यहाँ पर हम बात कर लेते हैं। कहा गया milk is a poor source of, milk में जो है किसका पुअर सोर्स है। देखो मिल्क में आपको पता होगा कि विटामिन भी मिलते हैं, प्रोटीन भी मिलते हैं, कैल्शियम भी रहता है, बट जब हम मिल्क की बात करते हैं वहाँ पर आयरन तो देखने को नहीं मिलता, तो पुअर सोर्स किसका हो गया, आयरन का, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते स्कर्वी किसका डिजीज है, आइज का, हेयर का, स्किन का, लीवर का। तो जनरली देखा जाए तो स्कर्वी जो है ना एक तरह से आप कह सकते हो स्किन का भी डिजीज है, सी ऑप्शन का आपका करेक्ट हो जाएगा। Which vitamin is provided by sunlight to the body, sunlight से कौन सी विटामिन मिलती है, विटामिन डी मिलती है ना, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा इसका। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। कहा गया राइज ऑफ मरकरी, अगर मरकरी की बात करें ना, बैरोमीटर में मरकरी जो अगर राइज हो रहा है, ये आपके पास बैरोमीटर है, या फिर मरकरी का लेवल धीरे धीरे राइज होता जा रहा है, इसका मतलब क्या है कि वेदर फेयर रहने वाला है, तूफान आने वाला है, या इस तरह की कुछ चीज़ें हैं। देखो जब मरकरी का लेवल राइज करता है ना, इसका मतलब है जो वेदर है वो फेयर होने वाला है, साफ वेदर रहने वाला है। और जब मरकरी का लेवल नीचे आ जाता है, डाउन हो जाता है, इसका मतलब तूफान वगैरह आने वाला है, ठीक है। क्योंकि मरकरी का लेवल कम हो गया, इसका मतलब क्या हुआ कि प्रेशर कम हो गया। अगर प्रेशर कम हो गया, इसका मतलब इस जगह पर प्रेशर कम हो गया है, तो बाहर का जो भी हाई प्रेशर वाली हवा है वो सारी यहाँ पर जंप करेगी, क्योंकि हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चीज़ें जाती है ना, तो यहाँ पर स्टॉर्म आने के पूरे पूरे चांसेस रहते हैं। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। कहा गया है there rings around which of the following, हाँ कौन से प्लैनेट, कौन से अगर हम बात करें प्लैनेट के चारों तरफ रिंग्स वगैरह रहती हैं, तो सैटर्न के चारों तरफ रहती है ना, तो डी ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, बोलो क्या हुआ। तो हम यहाँ पर बात करते हैं सैटर्न जो है यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर हम बात कर लेते हैं। कहा गया है, वीडियो प्ले किया ना, हाँ ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कहा गया था इंटेंसिटी, इंटेंसिटी के स्पेलिंग यहाँ पर गलत हो गए। इंटेंसिटी जो है अर्थक्वेक की किसके हेल्प से मेजर करते हैं, तो ये आपको सभी को पता है रिक्टर स्केल की हेल्प से मेजर करते हैं, तो ए ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 90 की तरफ हम बढ़ जाते हैं। यहाँ पर कहा गया है हार्डेस्ट सब्सटेंस, जो सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस जो हमारे अर्थ में अवेलेबल है वो कौन सा है। देखो यहाँ पर रहते कहते हैं डायमंड भी है, कोई कहता है प्लेटिनम है, बट जो मैक्सिमम बुक्स में कहा जाता है ना वो डायमंड कहा जाता है, तो डायमंड ही मान के चलना।
प्लेटिनम इसके बराबर ही होता है वैसे। आगे चलते कहा गया which acid is produced when milk, जब दूध खट्टा हो जाता है ना तो कौन सा एसिड वहाँ पे बनता है वो आपको बताना है। जब दूध खट्टा हो जाता है तो वहाँ पर कौन सा एसिड बनता है, वहाँ पर जो बनता है लैक्टिक एसिड, आपको पहले भी डिस्कस कर चुके हैं ये वाला क्वेश्चन। आगे चलते हैं, कहा गया है which of the following crops is of kharif crop, kharif season के क्रॉप कौन से इनमें से, तो सोयाबीन जो है वो खरीफ सीजन की क्रॉप रहती है, ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। थोड़ा ज्योग्राफी का क्वेश्चन बीच में आ गया। Water boils at a lower temperature, हाँ वाटर जो है ना वो लोअर टेम्परेचर में बॉयल हो जाता है। अगर हम पहाड़ी इलाकों की बात करें, इसका क्वेश्चन भी मुझसे इंटरव्यू में पूछा गया था कि वहाँ पे जो चावल वगैरह वो जल्दी क्यों बन जाते हैं, कच्चे क्यों जाते हैं, इस तरह के क्वेश्चन मेरे से इंटरव्यू में पूछे गए थे। तो वाटर जो है वो जब पहाड़ी इलाकों में जाओगे ना तो हाइट में जाओगे तो वहाँ पे जल्दी क्यों बॉयल कर जाता है, तो वहाँ पे बॉयल करने का रीज़न ये रहता है कि वहाँ पे ना एयर प्रेशर कम हो जाता है। अगर प्रेशर कम होगा तो चीज़ें जल्दी बॉयल करने स्टार्ट कर जाती हैं। इसके पीछे की कहानी अभी हम डिस्कस नहीं करने वाले, बट प्रेशर कम हो जाता है इसीलिए। वॉशिंग सोडा का और नाम क्या है, वॉशिंग सोडा को हम सोडियम कार्बोनेट भी कहते हैं ना, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Plants get the nitrogen, plants को जो नाइट्रोजन कहाँ से मिलती है, तो सॉइल से मिलती है ना, तो बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। कहा गया SI unit of charges, SI unit charge की क्या रहती है, तो चार्ज की एसआई यूनिट कूलम रहती है ना, तो बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट रह जाएगा। आगे चलते कहा गया लाइफ स्पैन, आरबीसी का लाइफ स्पैन कितना रहता है, 120 डेज तक रहते हैं ना वो जिंदा, तो उसको तो दोबारा से बन जाते हैं। तो 197, क्वेश्चन नंबर 97 की बात करें, बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, 120 डेज करेक्ट हो जाएगा। डेंसिटी वाटर की कितनी रहती है, एसआई यूनिट की बात करें ना तो 1 किलोग्राम पर मीटर क्यूब रहती है, तो ऐसे इसको 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब भी बोल सकते हो, तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब पता क्या है, 1 मीटर क्यूब कोई बॉक्स ले आओ, कोई 1 मीटर क्यूब को बॉक्स ले आओ, उसमें पानी डालोगे ना तो वो 1000 के जी आएगा। इसका सिंपल कहने का मतलब यही है। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, रेडियो एक्टिविटी जो किसके द्वारा डिस्कवर की गई थी, तो रेडियो एक्टिविटी की जब हम बात करते हैं तो वहाँ पे बेकरेल के द्वारा डिस्कवर की गई थी ना, तो हेनरी बेकरेल पूरा नाम आता है, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, आ डिवाइस विच कन्वर्ट्स, ऐसा डिवाइस जो कन्वर्ट करता है केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी को। आपके घर में बैटरी तो है ही है ना, केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पे हमारी सेंचुरी भी कंप्लीट होगी इसी बैटरी के साथ। आगे, और मेरे फ़ोन की बैटरी फोर्टी बहुत ज़्यादा है यार। आगे चलते सन इज सन क्या है, सूरज क्या है यार, हंड्रेड हो गया, सेंचुरी हो गई, कोई ड्रिंक्स ब्रेक वगैरह हो जाए, आप भी पानी वगैरह पी लो, मैं भी पानी पी लेता हूँ यहाँ पर। ये एक जगह बैठे बैठे ना मेरे को नींद आने लगे, सोना चाहूँ वापस में। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया था सन इज सन क्या है, सूरज क्या है, एक स्टार है, प्लेनेट है, एस्ट्रॉइड है, मेटेओर है। सन की बात करें एक स्टार है ना, तो ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की हम पर हम बात कर लेते, कहा गया है द मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट, सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला एलिमेंट कौन सा यूनिवर्स में, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर सिलिकॉन। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हाइड्रोजन जाएगा, सबसे ज़्यादा पाया जाता है, आपको पता पानी वगैरह कितना ज़्यादा है। आगे चलते कहा गया according to SI unit mass of a substance, substance का जो मास है उसको किसमें मेजर किया जाता है, तो मास को हम किसमें मेजर करते हैं, किलोग्राम में मेजर करते हैं, तो केजी करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया। एसआई यूनिट फोर्स की क्या है, फोर्स की एसआई यूनिट न्यूटन रहती है ना, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपको बताना चाहूँगा हम यहाँ पर न्यूटन की बात कर रहे हैं ना, यहाँ पर जो एप्पल वाली स्टोरी आपने सुनी होगी, जो एप्पल गिरा था पेड़ से नीचे, वो कह रहे थे कि नीचे की तरफ ही क्यों गिरा, वो इंसिडेंट पता है कब हुआ था? वो भी तब लॉकडाउन में ही थे। जैसे आज के टाइम में बात करें ना, कोरोना चल रहा है तो लॉकडाउन लगा था, काफ़ी टाइम तक लोग अपने घरों पर रह रहे थे। तो उस टाइम पीरियड पर भी किसी वजह की वजह से कुछ लॉकडाउन था, सब कुछ बंद हुआ था, कोई बीमारी वगैरह आई थी, तो उस टाइम ये अपने हॉस्टल वगैरह में थे, तो वहाँ पे मतलब ऑब्जर्व कर रहे थे। कई सारे जो थ्योरीज वगैरह पढ़ते हो ना टेंथ क्लास में, साइंस में, फिजिक्स में, वो न्यूटन ने उस लॉकडाउन के टाइम पीरियड पर ही की थी। मतलब घर पे बैठे बैठे, वो हॉस्टल में रूम में बैठे बैठे ना, क्या था करने कुछ था नहीं, डिस्कवरी करते गए, करते गए, एक्सपेरिमेंट करते गए, कई सारी डिस्कवरीज सामने आई थी। और जो स्टोरी थी ना ये वाली एप्पल वाली, ये भी उसी टाइम इंसिडेंट हुआ था। आगे चलते हैं, यहाँ पर कहा गया हर्ट्स की बात करें, hertz is use to express, hertz की बात करें कि इस चीज़ को एक्सप्रेस करने के लिए हम यूज़ करते हैं। ऐसा यूनिट किसकी है, फ्रीक्वेंसी की है ना, ऐसे फालतू में क्वेश्चन बना के रखा हुआ है। ऐसा यूनिट हर्ट्स किसकी है, फ्रीक्वेंसी की है। आगे चलते कहा गया है इन ऐसा यूनिट टेम्परेचर की ऐसा यूनिट क्या रहती है, टेम्परेचर की ऐसा यूनिट रहती है केल्विन, याद रखना। ऐसे सेल्सियस भी होता है, फ़ारेनहाइट भी होता है, बट ऐसा यूनिट क्या है, केल्विन रहती है। आगे चलते हैं, साउंड इज प्रोड्यूस्ड, साउंड जो है वो किसके कारण प्रोड्यूस होता है वो आपको बताना है। साउंड की बात करें वाइब्रेशन के कारण होता है ना, तभी मैंने कहा था कि वैक्यूम में साउंड ट्रैवल ही नहीं कर पाता क्योंकि वाइब्रेशन होगी नहीं वहाँ पर। आगे चलते हैं, sound passes from one place to another, एक जगह से दूसरी जगह किस फॉर्म में जाता है साउंड की जब हम बात करते हैं तो एक जगह से दूसरी जगह जाना तो वेव्स की फॉर्म में जाता है। आगे चलते कहा गया rate of change of displacement, मतलब displacement per unit time, displacement per unit time को क्या कहते हैं, यहाँ पे वेलोसिटी कहते हैं ना, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चल लेते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं। यहाँ पर कहा गया है object that produce their own light, ऐसे ऑब्जेक्ट जो अपनी लाइट खुद प्रोड्यूस करते हैं उनको हम क्या कहते हैं, ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट कहते हैं ना, ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते कहा गया है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का सिंबल कौन सा होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का सिंबल तो ये रहता है ना, इस तरह से हम डिनोट करते हैं, ये इस तरह से, तो ये वाला करेक्ट हो जाएगा सी ऑप्शन। आगे चलते कहा गया एक हॉरिजॉन्टल लाइन जो पास कर रही है सेंटर से लेंस, हाँ वो यार रेडियस ऑफ कर्वेचर वगैरह ना, सेंटर लेंस का सेंटर है, यहाँ से लाइन पास करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं ना, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर हम बात कर लेते हैं, कहा गया है बेंडिंग ऑफ लाइट रे और image in the denser medium is termed as, light bend हो जाते हैं किसी दूसरे मीडियम में जाते ही, उसे क्या कहते हैं, उसे रिफ्रैक्शन कहते हैं ना, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं surface that does not reflect light, ऐसी सरफेस जहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट नहीं होती उन्हें क्या कहते हैं, इसका आंसर आप मुझे बताओ, आपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। आगे चलते हैं total energy of a body, अगर कोई, कोई भी बॉडी है ना उसमें टोटल एनर्जी किसके बराबर होती है, यहाँ पर कहा गया kinetic energy, potential energy, force या बोथ ए एंड बी। तो यहाँ पर टोटल एनर्जी जो बॉडी की रहती है ना वो काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का सम होता है, तो ए बी और बी बी, मतलब डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बोथ ए एंड बी। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, कहा गया source of geothermal energy. Geothermal energy बहुत बढ़िया चीज़ है, इसका सोर्स क्या रहता है, अर्थ सोर्स रहता है ना, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जियो मतलब अर्थ, थर्मल ऑफ द हीट, अर्थ की हीट को यहाँ पे यूज़ करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट की जाती है, क्या हुआ, तो सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अ, जो दूसरा चार्जर है ना वो सिंपल वाला चार्जर, वहाँ पे पावर बैंक चार्जिंग भी लगा देना उसमें, सिंपल वाले में।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कहा गया था instrument used for measuring electric current is. Electric current को मेजर करने के लिए हम कौन से इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं? तो एमीटर यूज़ करते हैं ना, तो वोल्टेज मेजर करने के लिए वोल्ट मीटर यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एमीटर करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कहा गया था SI unit of resistance, resistance की एसआई यूनिट क्या रहती है? ओम रहती है ना, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Which of the following laboratory apparatus is not, हाँ ओम्स लॉ के टाइम पे किस चीज़ को उनमें से हमने यूज़ नहीं किया था? हम ओम्स लॉ की बात कर रहे हैं ना, इस टाइम पीरियड पर किसको हमने यूज़ नहीं किया था, तो हम गैल्वेनोमीटर को यूज़ नहीं करते वहाँ पर। आगे चलते हैं पीएच की बात करें, पीएच स्केल के बारे में कब से पढ़ रहे थे, तो पीएच स्केल होता क्या है? पीएच स्केल में पी किसका, पी का मतलब क्या होता है? पोटेंशियल होता है ना, तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पीएच स्केल में हम जो मेजर करते हैं वो कहाँ से कहाँ तक रेंज क्या रहती है पीएच स्केल की? जीरो से फोर्टीन रहती है ना पीएच स्केल की रेंज, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, अब वन फिफ्टी भी होने लगे, चलो आगे बढ़ते हैं। रेड लिटमस पेपर टर्न्स, हमारा भी यहाँ पे आईपीएल चल रहा है, दूसरे से पार जाएंगे हम। रेड लिटमस पेपर की बात करें वो किस कलर में चेंज हो जाता है? जब हम बेस, बेसिक सोल्यूशन की बात करें ना, वहाँ पे रेड लिटमस पेपर किस में चेंज हो जाता है? ब्लू में चेंज हो जाता है, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और एसिड होगा तो वहाँ पे ब्लू से रेड में चेंज हो जाता है। सल्फर का सिंबल क्या रहता है? एसिड है, तो सिंपल सा क्वेश्चन है ये तो। पार्टिकल्स जो हैं वो पैक्ड होते हैं, टाइटली पैक कहाँ पे होते हैं? सॉलिड में होते हैं टाइटली पैक। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आगे चलते हैं, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स अट्रैक्शन कहाँ पर होती है? सॉलिड में होती है, तभी तो आसपास होते हैं पार्टिकल्स आ रहे हैं, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, परफेक्ट एग्जाम्पल, आइडियल गैस के परफेक्ट एग्जाम्पल क्या है? Air, hydrogen, water vapour, none of the above. तो आइडियल गैस की परफेक्ट एग्जाम्पल इनमें से कोई भी नहीं है, इनमें से किसी को भी हम परफेक्ट एग्जाम्पल कह नहीं सकते। हालांकि वो डिपेंड करता है प्रेशर टेम्परेचर में, उसके बाद हम आइडियल गैस मान के चलते हैं, बट इनमें से कोई भी एक्चुअल में है ही नहीं कोई परफेक्ट एग्जाम्पल आइडियल गैस के यहाँ पर, तो नन ऑफ द अबव आ जाएगा। आगे चलते कहा गया आइडियल गैस क्या है? जो P V equals to R T को बिहेव करे ना। अब ये मत बोलना कि P V equals to N R T होता है, वो पूरा एक्सप्लेन आपको, आपको नहीं कर सकता, बट समझ लो P V equals to R T जो ओबे करेगा उसे हम आइडियल गैस कहते हैं। The only material which can be recycle to hundred percent, एक ऐसा मटेरियल जिसको आप हंड्रेड परसेंट रिसाइकल कर सकते हो वो कौन सा है? वो ग्लास रहता है। आगे चलते हैं, सर्कुलेशन ऑफ ब्लड की बात करें, किसने पहली बार इसको इन्वेंट किया था? सर्कुलेशन ऑफ ब्लड की हम बात करते हैं तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो विलियम हार्वे हो जाएगा, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, वैक्सीन ऑफ रेबीज, रेबीज की जो वैक्सीन है पहली बार कौन लेकर आए थे? तो इसका आप सभी ने बचपन में सुना ही होगा। अगर हम बात करते हैं वैक्सीन ऑफ रेबीज को लुइस पास्चर लेकर आए थे, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, विटामिन ए की बात करें, विटामिन ए को किसने इन्वेंट किया था? विटामिन ए की बात करें एमसी कॉलम जो इन्होंने इन्वेंट किया था। आगे चलते हैं, फोटोसिंथेसिस की बात करें, इसकी इन्वेंशन किसने की थी? तो फोटोसिंथेसिस की इन्वेंशन की बात करें जैन एगनहाउस की बात करें, इन्होंने इन्वेंशन की थी। आगे चलें, ऑल लाइफ जितनी भी जिंदगी है वो कहाँ से स्टार्ट होती है? सिंगल किससे स्टार्ट होती है? सिंगल सेल से स्टार्ट होती है ना, तो डी ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर हो गया। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर हम बात कर लेते हैं, कहा गया है कंट्रोल सेंटर, सर्कल, सॉरी सर्कल नहीं, जो सेल का कंट्रोल सेंटर होता है ना उसे क्या कहते हैं, मतलब सेल, जो अगर हम बात करें सेल की, उसे पूरी तरह से कंट्रोल कौन करता है, यहाँ पर आपसे वो पूछा गया है। तो न्यूक्लियस को कंट्रोल करता है ना, मतलब सेंटर जो कंट्रोल सेंटर होता है न्यूक्लियस को कहते हैं। आगे चले तो कहा गया group of similar cells performing the same function. Similar cells के ग्रुप को क्या कहते हैं, जो सेम फंक्शन परफॉर्म करते हैं, टिश्यू कहते हैं ग्रुप ऑफ सेल्स जो सेम फंक्शन परफॉर्म करते हैं, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। The type of joint in your knee is, तुम्हारे जो नी में जॉइंट होता है ना, तुम्हारे के मेरे भी जो नी में जॉइंट है वो कौन सा है, वो हिंज जॉइंट रहता है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ये टेक्निकल वालों को ज़रूर पता होगा जिन्होंने सिविल या मैकेनिकल इंजीनियरिंग की है। डाइजेशन जो है वो कहाँ पर स्टार्ट होता है, डाइजेशन जो है वो माउथ में ही स्टार्ट हो जाता है, तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। कहा गया ह्यूमन हार्ट, ह्यूमन हार्ट की बात करें कितने चैम्बर होते हैं, फोर चैम्बर होते हैं, तो सभी को पता ही है। आगे चलते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, टॉप चैम्बर को क्या जाता है, जो टॉप में दो चैम्बर होते हैं ना उन्हें एट्रियम कहा जाता है, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और जो बॉटम वाले चैम्बर होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, उन्हें वेंट्रिकल कहा जाता है, ये करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, यहाँ पर कहा गया what is the other name of vitamin B. Vitamin B का और क्या नाम होता है, देखो विटामिन बी वन की बात करें थायमिन रहता है, आगे विटामिन बी की बात करें और भी कई सारे विटामिन हम डिस्कस करते हैं, राइबोफ्लाविन भी रहता है, ए ऑप्शन भी सही है, सी ऑप्शन भी सही है। आगे चलते लाइट ईयर, लाइट ईयर किसके यूनिट है, ये भी हमने कुछ देर पहले डिस्कस भी किया था। ये आप मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके कि लाइट ईयर किसकी यूनिट रहती है। ब्लैक बोर्ड जो है वो ब्लैक कलर क्यों दिखता है, क्योंकि ये क्या करता है, ब्लैक कलर क्या करता है, जितनी भी लाइट वगैरह इस पर पड़ती है ना उसको पूरी तरह से एब्जॉर्ब कर लेते हैं ना, तभी वो ब्लैक कलर का दिखता है। तो ये क्या करता है, किसी भी लाइट को रिफ्लेक्ट नहीं करता, तभी वो ब्लैक कलर का दिख जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के पर हम बात कर लेते हैं। कहा गया है weight of human bodies, human body का वेट जो है वो हर जगह सेम रहता है, पोल में ज़्यादा रहता है, इक्वेटर में ज़्यादा रहता है, या फिर माउंटेन्स में ज़्यादा रहता है। तो हम ह्यूमन बॉडी के वेट की बात करें वो पोल्स में ज़्यादा रहता है, ठीक है। हम मास की बात नहीं कर रहे, हम वेट की बात करें, वेट वेरी करता है ना, तो पोल में सबसे ज़्यादा ह्यूमन वेट रहता है, ह्यूमन बॉडी का वेट रहता है। कहा गया कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ए साउंड, एक ऐसी कैरेक्टरिस्टिक है साउंड की जो फीमेल वॉइस को मेल वॉइस से अलग करती है, वो क्या है? लड़कियों की आवाज़ अलग होती है, लड़कों की आवाज़ अलग होती है, क्यों, उसका रीज़न क्या है? पिच, ए ऑप्शन जो है यहाँ पर वो करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर हम बात कर लेते हैं। कहा गया which of the following radio isotope, हाँ ब्लड कैंसर जिसे ल्यूकेमिया भी कहा जाता है, उसकी ट्रीटमेंट के लिए कौन से आइसोटॉप को यहाँ पर यूज़ किया जाता है वो आपको यहाँ पर बताना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो ब्लड कैंसर की बात करें उसको जो आइसोटॉप को हम यूज़ करते हैं ना वो कोबाल्ट सिक्सटी को यूज़ किया जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। आगे चलते कहा गया which among the following would expand, हाँ इनमें से किसको आप हीट करोगे तो सबसे ज़्यादा एक्सपैंड करेगा, तो सबसे ज़्यादा एक्सपैंड कौन करेगा यहाँ से, हीट, एयर जो है वो एक्सपैंड करेगी हीट करने में, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। साइंटिस्ट एसोसिएटेड, हाँ कौन सा साइंटिस्ट जो है वो फ्लोटेशन से एसोसिएटेड था, तो इतना आप सभी को पता है, आपको स्टोरी पे आपने सुनी ही होगी यूरेका वाली। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आर्किमिडीज हो जाएगा। जब इन्होंने डिस्कवर कर लिया था ना फ्लोटेशन वगैरह का फंडा वगैरह क्या था, आर्किमिडीज प्रिंसिपल जिसे हम पढ़ते हैं, बाथ टब में नहा रहे थे तो इन्होंने मतलब कुछ भी नहीं पहना था, बिल्कुल न्यूड थे और पूरे गली में घूमना स्टार्ट कर दिया था कि हाँ मैंने ढूंढ लिया ढूंढ लिया। एक्चुअली था क्या, उस टाइम कोई किंग था ना, उन्होंने उनको टास्क दिया था, तो वो टास्क ढूंढने के लिए पूरे दिन रात मेहनत करते रहते थे और इसका सोल्यूशन उनको मिल गया था, तो ऐसे नंगे घूमने स्टार्ट कर दिया था उन्होंने। तो आर्किमिडीज उससे रिलेटेड थे।
आगे चलते कहा गया फ्रीक्वेंसी, थोड़ा तेज़ बोल रहा हूँ जल्दी कवर करना है इसलिए। The frequency of sound wave, हाँ ऑडिबल रेंज हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, बीस हर्ट्ज से लेकर ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज तक रहती है ना, तो ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो साउंड क्या है, साउंड कौन सी वेव है, यहाँ पे वन वन फिफ्टी हमारे हो चुके हैं, हाँ, सेंचुरी हमने कर ली थी, अब वन फिफ्टी भी हमारे हो गए। तो साउंड क्या है, लॉन्गिट्यूडनल वेव है बट लॉन्गिट्यूडनल मैकेनिकल वेव है, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते कहा गया सोनार जो है वो किसके द्वारा बार बार यूज़ किया जाता है, नेविगेटर यूज़ करता है सोनार को, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नॉर्मल टेम्परेचर ह्यूमन बॉडी का कितना होता है, आपसे वो पूछा गया है, तो आपने तो सेल्सियस में क्या पता आपको पता भी होगा, बट यहाँ पे सेल्सियस में नहीं पूछा गया, यहाँ पे पूछा गया फिर केल्विन में, तो थ्री हंड्रेड टेन जो केल्विन है वो आपको करेक्ट आंसर हो जाएगा। हम बात करें पे केल्विन में, ठीक है, तो सेल्सियस में कितना होता है वो आप मुझे बता दो, सैंतीस डिग्री होता है, अठतीस डिग्री होता है, वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता देना। लोवेस्ट पॉसिबल टेम्परेचर कितना हो सकता है, minus two seventy three degree Celsius, ये लोवेस्ट पॉसिबल टेम्परेचर जहाँ पे पहुँच जाओगे ना तो बॉडी के अंदर की मूवमेंट बिल्कुल खत्म हो जाएगी, प्रेशर वगैरह बिल्कुल जीरो हो जाएगा। आगे बात कर लेते हैं, कहा गया which of the following is the best conductor of heat, कौन सा इनमें से जो है बेस्ट कंडक्टर है हीट का, यहाँ पर आपको बताना है। तो इनमें से जो बेस्ट कंडक्टर है वो मरकरी है। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, लाइट क्या है, अभी हमने साउंड के बारे में कहा था ना लॉन्गिट्यूडनल मैकेनिकल वेव है, तो उसी तरह से लाइट की बात करें, लाइट क्या है, लाइट जो ट्रांसवर्स वेव रहती है। आगे चलते हैं, स्काई जो है वो ब्लू होता है, क्यों ब्लू दिखता है वो, स्कैटरिंग के कारण होता है ना फिनोमिना, जो स्कैटरिंग वाला फिनोमिना रहता है उसके कारण। रडार के इन्वेंटर कौन थे, who was the inventor of radar, आपको यहाँ पर ये बताना है, तो ए ऑप्शन जो रॉबर्ट वाटसन जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, शॉर्टेस्ट यूनिट क्या है लेंथ की इन सारों में से, वो फर्मी मीटर है, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, one astronomical unit is the average distance between, पानी पी लो मैं आप ही पी लो। वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट जो है वो एवरेज डिस्टेंस किस किस के बीच का है, अर्थ और सन का, अर्थ और मून का। यहाँ सॉरी, यहाँ पे जो करेक्ट आंसर रहेगा वो रहेगा option number A, the earth and the sun. आगे चलते कहा गया था कॉइल इन हीटर, जो हीटर की कॉइल होती है ना वो किसकी बनी होती है, हीटर की कॉइल की जब हम बात करते हैं तो वो क्या नाइक्रोम की बनी होती है या वो टंगस्टन की बनी होती है, कॉपर की या आयरन की, तो वो नाइक्रोम की बनी होती है ना, तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते कहा गया इलेक्ट्रिक बल्ब किसने डिस्कवर किया था, थॉमस एडिसन ने डिस्कवर किया था। जो भी था चीटिंग वगैरह जो भी थी वो इसकी कहानी अलग है, बट हम पढ़ते थॉमस एडिसन ने डिस्कवर किया था। एक्स रेज जो है वो किसने इन्वेंट की थी, यहाँ पर आपको बताना पड़ेगा, आपने पढ़ा भी होगा कई बार इसके बारे में, केमिस्ट्री में इलेवंथ में तो पढ़ा ही होगा इसके बारे में। तो एक्स रेज की बात करें रॉन्गटन के बारे जो है इन्वेंट की गई थी। एटम बम किसने डिस्कवर किया था, एटम बम, वीडियो को लाइक किया नहीं अभी तक, तब से वीडियो देखे जा रहे हो, कम से कम लाइक तो कर दो, जिन्होंने नहीं किया उनको बोल रहा हूँ मैं। एटम बम किसने डेवलप किया था आपको ये बताना पड़ेगा। तो जी आपको दिख रहा होगा जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर कैसा या अजीब सा नाम है, इन्होंने एटम बम को डिस्कवर किया था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते, कहा गया है who develop the missile, missile किसने डेवलप की थी, वॉन ब्राउन ने। ओहो क्या स्टोरी है इनकी, कभी इनके बारे में कभी पढ़ना या कोई मूवी वगैरह देखना इनके बारे में या कोई वीडियो डॉक्यूमेंट्री वगैरह देखना, मजा आ जाएगा। मिसाइल किसने डिस्कवर की थी, वॉन ब्राउन ने डिस्कवर की थी। आगे चलते हैं हाइड्रोजन बॉम्ब की बात करें, वो किसने डिस्कवर किया था, तो हाइड्रोजन बम की बात करें एडवर्ड टेलर यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। स्कूटर का इन्वेंटर कौन था? स्कूटर का याद रखना, आउट आउटबोर्डर है ना, आउटबोर्डर का स्कूटर बना सकते हो, तो विम आउटबोर्डर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। रिलेटिव ह्यूमिडिटी किसे मेजर करते हैं हम? हाइग्रोमीटर से मेजर करते हैं, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। वाटर की मैक्सिमम डेंसिटी कहाँ पर कितनी होती है? फोर डिग्री सेल्सियस पे होती है। वाटर की जो मैक्सिमम डेंसिटी है ना, फोर डिग्री सेल्सियस पे रहती है, इसके बाद डेंसिटी इसकी कम होना स्टार्ट हो जाती है। ये रीज़न है जैसे डल लेक की बात करोगे ना, डल लेक में पानी के नीचे कई सारे वहाँ पे रहते हैं ना ऑर्गेनिजम्स वगैरह रहते हैं, कई सारे, जैसे आप फिशेज की बात करो, कहीं से इस तरह के वहाँ पे एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स वगैरह वहाँ पे रहते हैं, तो वो जिंदा क्यों रहते हैं? ऊपर बर्फ़ जमी होती है फिर भी वो नीचे जिंदा क्यों रहते हैं? उसके पीछे की कहानी यही है, वाटर की जो डेंसिटी है ना वो फोर डिग्री सेल्सियस पे ज़्यादा होती है, उसके बाद डेंसिटी कम होना स्टार्ट हो जाती है। अगर इसके पीछे की कहानी जो टेक्निकल टर्म्स है वो सीखना चाहोगे ना, मुझे बताना, मैं इस पर अलग से वीडियो भी बना सकता हूँ। आगे चलते हैं। कहा गया वेट ऑफ एन ऑब्जेक्ट, एक ऐसा ऑब्जेक्ट जिसका वेट वन के जी है उसको आप क्या बोल सकते हो? उसको नाइन पॉइंट एट न्यूटन भी बोल सकते हैं ना, तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। कहा गया फॉर शेविंग, शेविंग करने के लिए कौन से मिरर को यूज़ किया जाता है? तो कनकेव मिरर को यूज़ करते हैं ना, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। विटामिन जो है वो the vitamin which are generally excreted in urine, जब यूरिन की बात करें ना उसमें सबसे ज़्यादा जो विटामिन रहता है वो कौन सा होता है? Vitamin A, vitamin B, vitamin C या फिर विटामिन डी। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर रहेगा वो विटामिन सी रहेगा जी, सी ऑप्शन करेक्ट रहेगा। आपने देखा होगा मैन वर्सेस वाइल्ड देखते होगे, उसमें बेयर ग्रिल्स को देखते होगे, कभी कभी वो अपने टॉयलेट वगैरह पी जाता है ना, यूरिन वगैरह पी जाता है, क्यों? विटामिन सी के लिए। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Study of fruits is called, fruits की स्टडी को क्या कहा जाता है? पोमोलॉजी कहा जाता है, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बैक्टीरिया का who is the discoverer of bacteria, bacteria के डिस्कवरर कौन थे? तो लियोन हॉक थे ना, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। साइटोलॉजी क्या है? सेल्स की स्टडी को साइटोलॉजी कहते हैं, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। वीडियो कितनी बड़ी बन गई है, बहुत बड़ी बन गई है। वाटर परसेंटेज इन प्लाज्मा, जो वाटर की परसेंटेज आती है प्लाज्मा में वो कितनी रहती है? नाइन्टी परसेंट तक रहती है ना, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फास्ट चलेंगे, ठीक है। Which of the animals, which of the following animals breathes through the skin, skin से कौन सा एनिमल ब्रीथ करता है इनमें से? फ्रॉग ब्रीथ करता है। आगे चलते नेक्स्ट, ये क्या हो गया? आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ लेते हैं, बात कर लेते हैं। Age of trees are estimated by, trees की एज को आप कैसे एस्टिमेट करते हो? उनकी जो एनुअल रिंग्स आती है ना उसको काउंट करके आप एस्टिमेट करते हो कि ट्रीज वगैरह की एज कितनी रहती है, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जीन वर्ड जो है पहली बार कौन लेकर आया था? तो वो जॉनसन लेकर आए थे। आगे चलते मैक्सिमम हाइट जो है टी प्लांट जो है वो अटेन कर सकता है वो कितनी हो सकती है? चालीस फुट से ज़्यादा भी हो सकती है, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिशेज की स्टडी को क्या कहा जाता है? यहाँ पे ऑप्शन आपको करेक्ट देखने को नहीं मिल रहे होंगे, तो फिशेज की स्टडी को कहता है I C T, I C H T Y O L O G Y, histology यहाँ पे कहा जाता है। मैंने खुद ही पहली बार सुना था ये वाला वर्ड आज पहली बार। स्टडी ऑफ बटरफ्लाइज, बटरफ्लाइज की स्टडी को क्या कहा जाता है? इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना, ए या फिर बी करेक्ट आंसर है, मुझे आप बताओ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आंसर क्या है। ब्रांच ऑफ बायोलॉजी विच अना, इंसेक्ट की स्टडी को क्या कहा जाता है? यहाँ पे सिंपली कहा गया है तो एंटोमोलॉजी कहा जाता है, सी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
आगे चलते कहा गया है थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन किसके द्वारा दी गई थी? चार्ल्स डार्विन के द्वारा दी गई थी। लॉन्गेस्ट सेल कौन सा होता है ह्यूमन बॉडी में? ह्यूमन बॉडी का लॉन्गेस्ट सेल कौन सा रहता है? नर्व सेल रहता है ना, तो सी ऑप्शन करेक्ट रह जाएगा। आगे चलते कहा गया है हाउ मैनी आईज, स्नेल की कितनी आईज रहती हैं? एक ही आंख रहती है उसकी तो। Open outer layer of human, हाँ हमारी जो स्किन रहती है ना उसकी जो आउटर लेयर रहती है उसे क्या कहते हैं? एपिडर्मिस कहा जाता है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे कहा गया लॉन्गेस्ट और स्ट्रॉन्गेस्ट बोन जो है ह्यूमन बॉडी में, लॉन्गेस्ट और स्ट्रॉन्गेस्ट बोन कौन सी रहती है? फ्यूमर रहती है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। यहाँ पर कहा गया है, स्मॉलेस्ट बोन, स्मॉलेस्ट बोन की बात करें ह्यूमन बॉडी में कौन सी रहती है? स्टेप्स रहती है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, स्टूडेंट्स डिस्कस भी करते थे टेलीग्राम ग्रुप में। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया which of the following enzyme, हाँ सलाइवा में कौन सा एंजाइम होता है? तो सलाइवा में पेटालिन होता है ना, इसे अमाइलेज भी कहा जाता है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ब्लड प्यूरिफिकेशन जो है वो, उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? डायलिसिस भी कहते हैं ना, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं कलर ऑफ काउ मिल्क, हाँ जो काउ का मिल्क है वो थोड़ा स्लाइट येलो कलर का होता है, वो किसके कारण होता है? तो वो जो कैरोटीन के कारण होता है। आगे चलते हैं, ब्लड ग्रुप के इन्वेंटर कौन थे? सॉरी ब्लड ग्रुप के इन्वेंटर कौन थे? लैंडस्टीनर थे ना, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। रेडियो एक्टिविटी की यूनिट क्या है इनमें से? क्यूरी है ना, तो डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, कुकिंग गैस किसका मिक्सचर है? कुकिंग गैस की यहाँ पे बात करें तो ये किसका मिक्सचर रहता है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में, चलो मैं बताता हूँ यार, ब्यूटेन और प्रोपेन का मिक्सचर रहता है। एलपीजी जो है जिसको स्टोर किया जाता है, लिक्विड फॉर पेट्रोलियम गैस की बात करें, जिसे गैस सिलेंडर में स्टोर किया जाता है, किस फॉर्म में होता है वो? सॉलिड स्टेट में, गैसियस स्टेट में, फ्लूइड स्टेट में, लिक्विड स्टेट में? इसका आंसर आप मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में। Which of the following emergent gas is used in a biogas plant as a fuel gas? किसको यूज करते हैं बायोगैस प्लांट की बात करें, फ्यूल गैस वहाँ पे किसको यूज किया जाता है? मीथेन को यूज किया जाता है ना, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, यहाँ पर कहा गया बायोगैस को और क्या कहा जाता है? गोबर गैस भी कहा जाता है, तो सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं discovery of modern periodic table, modern periodic table की डिस्कवरी किसने की थी? मोस्ले ने की थी, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। केमिकल नेम क्या होता है बेकिंग सोडा का? बेकिंग सोडा का केमिकल नेम क्या रहता है यहाँ पर? सोडियम बाइकार्बोनेट रहता है ना, ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। विच गैस is use in हाँ ब्लीचिंग पाउडर, देखो 200 में डबल सेंचुरी भी कंप्लीट हो गया है, और डबल सेंचुरी में क्वेश्चन कौन सा आ गया? लड़कियों वाला क्वेश्चन आ गया ब्लीचिंग पाउडर में कौन सी गैस को यूज़ किया जाता है? तो ब्लीचिंग पाउडर की बात करें क्लोरीन गैस को यूज़ किया जाता है। तो अगर आपको कभी ब्लीचिंग पाउडर नहीं मिलता ना तो इसको यूज़ कर लिया करो, क्लोरीन को यूज़ कर लिया करो, मजाक कर रहा हूँ, नहीं करना। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, कहा गया केमिकल नेम क्या है चाक का? चौक का केमिकल नेम क्या रहता है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या रहेगा? यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है कैल्शियम कार्बोनेट रहेगा ना, ये होता है ना कैल्शियम, चाक का केमिकल नेम कैल्शियम कार्बोनेट। आगे चलते कहा गया प्योरेस्ट फॉर्म क्या आयरन की, तो आयरन की प्योरेस्ट फॉर्म कौन सी? रॉट आयरन होती है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्विक सिल्वर जो है उसको क्विक सिल्वर किसको कहा जाता है इनमें से? तो मरकरी को क्विक सिल्वर भी कहा जाता है। टीथ और बोन जो है वो स्ट्रेंथ किसके कारण अटेन करते हैं? Fluorine, chlorine, sodium, calcium, calcium के कारण करते हैं ना, तो डी ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इसका आंसर आप मुझे बताओ कितने व्यूज़ मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूँ इस वीडियो से? 2000 से 5000, 5000, 10000, 10000 से 20000 या फिर एक लाख से भी ज़्यादा? ये आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। और मुझे उम्मीद है आप वीडियो को लाइक करोगे, टू थाउजेंड लाइक का मैं टारगेट रखा है ना, वो अचीव करवाने में हमारी हेल्प करोगे। और Instagram वगैरह इसी नाम से किसी भी तरह का डाउट होगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछना। पीडीएफ आपको पाँच हज़ार व्यूज़ के बाद मिल जाएगा। थैंक यू, जय हिंद।